राज्य सरकार द्वारा आयोजित इस नागरिक अभिनंदन समारोह में प्रमुख रूप से उपस्थित राज्यपाल श्री तथागत रॉय, मुख्यमंत्री श्री बिप्लब कुमार देव, उप मुख्यमंत्री श्री जिष्णु देव वर्मा, राजस्व मंत्री श्री NC देव वर्मा, कृषि मंत्री श्री प्रणजीत सिंह राय, Tripura सरकार के अन्य मंत्रीगण, भूतपूर्व मुख्यमंत्री और प्रतिपक्ष के नेता श्री माणिक सरकार, सांसद श्री शंकर दत्ता, विधायकगण, अन्य जनप्रतिनिधिगण, गणमान्य अतिथियों, देवियों और सज्जनों, नमस्कार। त्रिपुराয় এসে আর আপনাদের সঙ্গ পেয়ে আমি বিশেষ আনন্দিত হয়েছি। भारत का राष्ट्रपति बनने के बाद Tripura की ये मेरी पहली यात्रा है। इस अवसर पर आपके उत्साह भरे स्वागत के लिए मैं आप सभी Tripura वासियों को धन्यवाद देता हूँ। इस स्वागत समारोह के दौरान कुछ आपने मुझे स्मृतियाँ भेंट की हैं और मैं वो स्मृतियाँ Tripura राज्य की हैं, Tripura की जनता का प्रेम है और इसलिए मैं आप सबको आश्वस्त करना चाहूँगा कि इन दोनों जो स्मृतियाँ हैं वो Rashtrapati Bhavan के प्रांगण में ही आप सबके प्रतिनिधि के रूप में वहाँ पर एक उचित स्थान इनको मिलेगा। कार्यक्रम प्रारंभ करने से पहले एक हमने वेद मंत्र का उच्चारण किया था, ओम पूर्णमदा पूर्णमिदम पूर्णात् पूर्णमुदच्यते, और उसके अंत में ओम शांति शांति शांति। उसका अभिप्राय जो मैं समझता हूं कि हर व्यक्ति पूर्णता को प्राप्त करना चाहता है। वो अपने जीवन में जिस क्षेत्र में भी है, एक विद्यार्थी हो, एक सरकारी नौकरी वाला हो, एक माँ बाप की जिसको भूमिका है, एक सरकार है, सांसद है, विधायक है, हर कोई चाहता है कि इस क्षेत्र की जो पूर्णता है वो मुझे प्राप्त हो।
और इसी के साथ ये भी मुझे लगा कि जब इसके साथ समापन किया गया ओम शांति शांति शांति, तो मुझे लगा कि शायद पूर्णता को प्राप्त करने में शांतमय वातावरण की बहुत ज़रूरत होती है। एक प्रदेश का विकास बिना शांतिपूर्ण माहौल के नहीं हो सकता, वो ज़रूरी है। एक परिवार में यदि शांति होगी तो उस परिवार का विकास होगा। और इसलिए मैं इस मंत्र के लिए जो आपने प्रारंभ किया है उच्चारण करके, मैं इसके लिए आप सबको और Tripura वासियों को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि इस सोच के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ आने से पूर्व हम सब लोग जानते हैं Tripura कई मायनों में देश का नाम रोशन कर रहा है एक खेल क्षेत्र में। और मुझे लगा कि मैं जब यहाँ तक आ रहा हूँ तो यहाँ के जो बेटे और बेटियाँ हैं जिन्होंने अभी अभी कुछ ही समय पहले गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल हासिल किए हैं, मैंने उनको आमंत्रित किया था राजभवन में और मैं उनसे मिलकर के आया। मुझे बहुत बहुत खुशी हुई। और वो बच्चे ऐसे हैं जिसमें कि निष्ठा चक्रवर्ती, जिसकी उम्र केवल 20 वर्ष, किक बॉक्सिंग में उसको गोल्ड मेडल मिला। अस्मिता डे, उसको गोल्ड मेडल मिला अंडर 17 गर्ल्स कैटेगरी जूडो में। समीर बर्मन, उसको 3 गोल्ड मेडल मिले, उसको पैरा स्विमिंग में मिले। और इसी तरीके से 2 और बच्चे थे, अराबन देवनाथ, वो अंडर 12, उसको भी फर्स्ट पोजीशन उसको मिली नेशनल ग्रैपलिंग चैंपियनशिप में। और एक और बेटी थी हमारी लक्ष्मण रियांग, उसको goalkeeper national girls football team में अंडर 16 में भी उसको बीजिंग चाइना में उसको मेडल मिला। मैं इन सब के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं और इन सभी बेटे और बेटियों के लिए जो आगे बढ़ रहे हैं, उनसे न केवल Tripura का एक गौरव है बल्कि ये पूरे पूरे भारत के लिए एक शान की बात है। मैं Tripura के लोगों में, विशेषकर युवाओं में, एक नया उत्साह और कुछ करने की उमंग देख रहा हूँ। आज मैं यहाँ आया, उसके पश्चात गोमती जिले में, जिसके बारे में बताया गया, उदयपुर, उस स्थान पर गया, एक रोड का लोकार्पण था। उसके पश्चात मंदिर में गया, लेकिन जहाँ जहाँ पर भी मैं गया तो रोड पर जो मुझे युवा शक्ति मिल रही थी, उसे मुझे एक उमंग दिख रही थी। और उमंग उसको मैं उस नाते देखता हूँ, ये उमंग एक चाहत की, जिसको हम कहते हैं we see a ray of hope, बढ़ते हैं आगे बढ़ने की। और यही जिसको हम कहते हैं कि ज़िंदगी का राज यही है। यदि आपको आगे बढ़ने की चाह आप में नहीं है तो आप कभी भी नहीं बढ़ सकते। लेकिन वो मैंने Tripura के नौजवानों में देखा। मैं यहाँ की जनता, यहाँ के युवाओं और हमारे मुख्यमंत्री, उनकी भी मैं बिप्लब कुमार देव, उनकी भी प्रशंसा करता हूँ। और मुझे विश्वास है कि Tripura के लोग विकास की नई ऊंचाइयों को छूने के लिए तत्पर हैं। एक मुझे आकर्षण, जब मैं गोमती जिले में उदयपुर गया, एक मुझे और आकर्षण मिला, और वो ये था जब मुझे बताया गया कि Tripura की पहली जो राजधानी हुआ करती थी वो गोस्थान था। वहाँ की गौरवशाली परंपराएं, वहाँ की संस्कृति, वो ठीक है केवल मात्र यहाँ से 55 किलोमीटर की दूरी पर है, लेकिन जिस समय उसको इस प्रदेश की राजधानी चुना गया होगा तो वहाँ पर वो सभी चीज़ें उपलब्ध रही होंगी जिससे कि एक प्रदेश की राजधानी को एक स्टेटस मिलता है। Tripura का इतिहास बहुत गौरवशाली है। यहाँ के भूतपूर्व महाराजा वीर विक्रम किशोर माणिक्य ने Tripura में आधुनिक विकास का आरंभ किया और यहाँ की जनता को भारत की आज़ादी की लड़ाई से जोड़ा। सन 1971 के युद्ध में शरणार्थियों को पनाह देने और आक्रमण की स्थितियों का सामना करने में Tripura के निवासियों ने जिस त्याग और परोपकार का प्रदर्शन किया, उसकी जितनी भी प्रशंसा की जाए वो कम है। Tripura के लोगों ने शहीदों को सम्मानित करने का एक नया आदर्श पूरे देश के सामने रखा है। परमवीर चक्र विजेता लांस नायक अल्बर्ट इक्का यद्यपि फौज में लांस नायक के पद पर थे, लेकिन देश तो उन्हें राष्ट्र नायक के रूप में जानता है। उन्होंने 1971 के युद्ध में Agartala के क्षेत्र को शत्रु के हाथ में जाने से रोकने के लिए अपनी जान की कुर्बानी दी थी। उनके सम्मान में Agartala में एक स्मृति उद्यान विकसित किया गया, जिसका इसी सप्ताह उद्घाटन हुआ।
Tripura के राज परिवार ने भारत के साहित्य, कला और विज्ञान जगत को भी अपना बहुत योगदान दिया। राजा वीरचंद्र माणिक्य ने गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर को उनके साहित्यिक जीवन के आरंभ में प्रोत्साहित किया था। गुरुदेव के शिक्षण संस्थानों को Tripura राजघराने से आर्थिक सहयोग प्राप्त होता रहा। Tripura के महाराजा ने अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के वैज्ञानिक आचार्य जगदीश चंद्र बोस को अनुसंधान कार्य के लिए बहुत बड़ी धनराशि प्रदान की थी। Tripura की संस्कृति बहुत ही समृद्ध और बहुरंगी है। इस समारोह के आरंभ में प्रस्तुत किए गए स्वागत गान में रची बसी बंगला और काकबोराक भाषाओं की मिठास का अनुभव हम सभी ने लिया। मैं इन सभी कलाकारों की सराहना करता हूं। ये कलाकार Tripura के लोगों में संगीत की प्रतिभा का एक उदाहरण है। सचिन देव बर्मन का संगीत, विशेषकर उनके भटियाली गीतों की मधुरता, भारत के संगीत प्रेमियों को Tripura का उपहार है। उनके विलक्षण प्रतिभाशाली पुत्र राहुल देव बर्मन के संगीत के बिना आधुनिक भारत फिल्मों का इतिहास पूरा नहीं हो सकता। अपनी हरी भरी घाटियों, पहाड़ियों, धार्मिक स्थलों, हस्तशिल्प के उत्पादों तथा यहाँ के निवासियों के मधुर स्वभाव के कारण Tripura ने भारत के पर्यटन स्थलों में अपना विशेष स्थान बनाया। Tripura की कनेक्टिविटी के लिए चल रहे प्रयासों से पर्यटन को और बढ़ावा मिलेगा। इससे युवाओं के लिए रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। भारत सरकार के स्वदेश दर्शन कार्यक्रम के तहत पर्यटन के विकास के लिए जो कदम उठाए जा रहे हैं, उनमें माता त्रिपुर सुंदरी मंदिर के ट्रस्ट को भी सहायता मिलती है। आज मुझे माता का आशीर्वाद प्राप्त करने तथा उस मंदिर के पुनर्निर्माण की आधारशिला रखने का भी सौभाग्य प्राप्त हुआ। महिलाओं के सशक्तिकरण की दृष्टि से Tripura अग्रणी राज्यों में है। यहाँ का सेक्स रेशियो राष्ट्रीय औसत से बेहतर है। मुझे बताया गया है कि Tripura की महिलाएं सामाजिक और आर्थिक क्षेत्रों में बहुत सक्रिय हैं तथा महिलाओं के विषय में यहाँ के लोगों की सोच प्रगतिशील है। Tripura की बेटियों ने देश के बाहर भी भारत का मस्तक ऊंचा किया है। जिम्नास्ट दीपा कर्माकर की विश्व स्तर की उपलब्धियों पर पूरे भारत को गर्व है और जिनमें अभी जिन 5 बच्चों का मैंने उल्लेख किया, उन सबसे मैंने पूछा एक सवाल कि what is your future dream you have in your mind. सबकी एक ही बात थी, I would like to play for the country and would like to become like Dipa Karmakar.
सबके लिए वो दीपा कर्माकर एक सभी खिलाड़ियों के लिए आइकन, आइडियल बन गए। यहाँ की एक जनजातीय बेटी, वो भी मुझे मिली थी, लक्ष्मिता रियांग ने भारत की महिला फुटबॉल टीम में अपना महत्वपूर्ण स्थान बनाया। 2 दिन पहले ही Tripura की बेटी, जिसका मैंने नाम का उल्लेख किया था, निष्ठा चक्रवर्ती ने रूस में आयोजित किक बॉक्सिंग की विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक प्राप्त। और मुझे खुशी है कि वो जब मुझे मिली तो उस स्वर्ण पदक को साथ में लाई थी। मुझे बहुत I felt rather proud of these children. Tripura के सपूत सोमदेव देव बर्मन ने टेनिस जगत में देश का गौरव बढ़ाया। आज एक बात की मुझे और भी खुशी हुई। इसी समारोह में यद्यपि ये पहल पहले की जा चुकी है, जिसका उल्लेख किया मुख्यमंत्री जी ने, लेकिन इस समारोह में Queen Pineapple को Tripura का State Fruit घोषित किए जाने पर मुझे हार्दिक प्रसन्नता हुई है। मुझे ये जानकर खुशी हुई कि 3-4 दिन पहले ही Queen Pineapple की पहली खेप का खाड़ी के देशों में निर्यात किया गया है। इसे Tripura और पूर्वोत्तर क्षेत्र द्वारा विश्व व्यापार से जुड़ने में एक महत्वपूर्ण पहल के रूप में देखा जाना चाहिए। मैं आशा करता हूं कि Tripura का पाइनएप्पल भारत के अन्य राज्यों, बांग्लादेश जैसे पड़ोसी देशों और दुनिया के अन्य देशों में भी पहुंचेगा। इसी प्रकार रबर के उत्पादन में भी देश में दूसरा स्थान रखने वाला Tripura वाहनों के टायर जैसे रबर पर आधारित अनेक उत्पादों को विभिन्न बाजारों में भेज सकता है। यहाँ के एक प्रमुख कृषि उत्पाद बांस, उसको पेड़ की श्रेणी से निकालकर घास की श्रेणी में डालने के लिए भारत सरकार के निर्णय से किसानों को बांस का उपयोग करने में आसानी होगी और उनकी आमदनी में बढ़ोतरी भी होगी। Tripura के पास प्रचुर वन संपदा है। इस वन संपदा का संरक्षण, इसका सस्टेनेबल उपयोग तथा वनों के आधार पर जीवन यापन करने वाली जनजातियों की सहायता करना एक राष्ट्रीय प्राथमिकता है। प्रकृति के साथ सामंजस्य बनाते हुए जीविकोपार्जन करके Tripura के निवासी देश के लिए उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। यहाँ की परंपरागत दस्तकारी को अगली पीढ़ियों तक पहुँचाने के प्रयास होने चाहिए और कौशल विकास केंद्रों तथा शिक्षण संस्थानों को भी इन प्रयासों के साथ जोड़ना चाहिए।
पर्यटन, व्यापार, कृषि, हस्तकला, जनजातियों के विकास तथा युवाओं के लिए रोजगार आदि सभी क्षेत्रों में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास से अच्छा बदलाव आता है। आज सवेरे मुझे माताबाड़ी से सब रूम तक के नेशनल हाईवे के खंड का उद्घाटन करके बहुत खुशी हुई। मुझे बताया गया कि Agartala को स्मार्ट सिटी के रूप में भी विकसित करने की योजना के तहत विकास के लिए अनेक कदम उठाए जा रहे हैं। भारत सरकार की act east policy के तहत आसियान देशों के साथ व्यापार बढ़ाने में उत्तर पूर्वी क्षेत्र का, खासकर Tripura का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। इस प्रकार मुझे Tripura के विकास की अपार संभावनाएं दिखाई देती हैं। हमारे लोकतंत्र का प्रतीक और देश की धरोहर हम सब लोग जानते हैं, Rashtrapati Bhavan. और वो Rashtrapati Bhavan केवल राष्ट्रपति का नहीं है, बल्कि राष्ट्र के हर नागरिक का भवन है। और इसलिए मैं आप सबको आमंत्रित करता हूं कि जब कभी भी आपका दिल्ली आना हो तो Rashtrapati Bhavan में आप जरूर पधारें, आपका स्वागत है। आज आप सब ने मेरा जो अभिनंदन किया है उसके लिए मैं पुनः आप सबको धन्यवाद देता हूं और आप सबके उज्जवल भविष्य की शुभकामना करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।